हेलो स्टूडेंट्स, तो बच्चों आज एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो हमारा टॉपिक है क्या, hydrogen, why hydrogen is sad. Hydrogen इतना दुखी क्यों है, हमेशा इतना दुखी ही क्यों रहता है? तो चलो इसको आज इस वीडियो में जानते हैं। तो बच्चों आप देख सकते हो ये हाइड्रोजन है, जैसे रो रो रहा है, रो रहा है, यहाँ पर भी ऐसे रो रहा है। तो क्यों हाइड्रोजन रो रहा है, क्या इतना दुख, क्या इतना दुख आ गया उसका जिंदगी में जो इतनी रो रहा है वो, वो इतना दुखी है? तो चलो जानते हैं इस वीडियो में। तो पहले हम जानते हैं कि बच्चों हाइड्रोजन एक ऐसा एलिमेंट है जो कि हर किसी के साथ बॉन्ड बनाने का कैपेसिटी रखता है। जनरली सबके साथ नहीं, मैक्सिमम एलिमेंट के साथ बॉन्ड बनाने का कैपेसिटी वो रखता है। जिसका वैलेंसी कितना होता है बच्चों ना, इसका वैलेंसी होता है वन, क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर है वन, ठीक है। एंड ये एक इलेक्ट्रॉन पाने से उसका नेक्स्ट जो एलिमेंट होता है हीलियम, उसकी कॉन्फ़िगरेशन को पा सकता है। तो ठीक है, अभी चलो हाइड्रोजन के बारे में कुछ एक्स्ट्रा चीज जानते हैं। बच्चों हाइड्रोजन एक ऐसा एलिमेंट है जिसके पास एक प्रोटॉन होता है, क्योंकि उसका एटॉमिक नंबर वन है तो एक ही प्रोटॉन ही होगा, एंड एक इलेक्ट्रॉन होता है। एंड आप सब जानते हो कि हाइड्रोजन का मास नंबर कितना होता है, वन, तो उसका न्यूट्रॉन की संख्या कितना हो गया, तो जीरो न्यूट्रॉन हो गए। तो हाइड्रोजन एकलौता एलिमेंट है जिसके पास न्यूट्रॉन नहीं है। देखो जीरो न्यूट्रॉन है, एकलौता एलिमेंट है जिसके पास न्यूट्रॉन नहीं है। लेकिन उसके अलावा बाकी जो सब एलिमेंट्स है, जैसे सपोज मान लो हीलियम के ले लो, हीलियम का एटॉमिक नंबर होता है दो एंड मास नंबर होता है फोर, तो इसके पास दो प्रोटॉन्स रहते हैं, दो इलेक्ट्रॉन्स भी रहते हैं, एंड मास नंबर को एटॉमिक नंबर से सब्ट्रैक्ट करने से दो न्यूट्रॉन्स भी रहते हैं, ठीक है। एंड बाकी हीलियम हो गया, लिथियम हो गया, बेरिलियम हो गया, ऐसे सब एलिमेंट के पास कुछ ना कुछ संख्या की न्यूट्रॉन्स होते ही हैं, होते हैं। लेकिन हाइड्रोजन इकलौता एलिमेंट है जिसके पास न्यूट्रॉन नहीं होता। तो हाइड्रोजन हमारा जो पीरियडिक टेबल है, हाइड्रोजन हर एलिमेंट के साथ बसा हुआ है, सब एलिमेंट्स वहीं पर ही रहते हैं खुश मिजाज में। लेकिन हाइड्रोजन को सब चिढ़ाते हैं, हीलियम हो गया, लिथियम हो गया, बेरिलियम, बोरोन, कार्बन, हाइड्रोजन, ये सब हाइड्रोजन को हमेशा चिढ़ाते हैं, ये बोलकर कि ये देखो देखो तुम्हारे पास न्यूट्रॉन तो नहीं है, लेकिन हमारे पास न्यूट्रॉन है, हम सबके पास न्यूट्रॉन है, लेकिन तुम्हारे पास न्यूट्रॉन नहीं है, ये ये तुम्हारे पास न्यूट्रॉन नहीं है, ये ये ऐसा बोलकर हमेशा हाइड्रोजन को चिढ़ाते हैं। तो बच्चों आप भी जानते हो, अगर आपको कोई बार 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 हमेशा ही चिढ़ाते ही रहेगा, आपको क्या होगा, दुखी लगेगा, दुख लगेगा कि नहीं लगेगा? वैसे हाइड्रोजन को भी बहुत दुख लगता है, हमेशा दुखी रहता है। तो एक बार उन्होंने क्या किया, हाइड्रोजन ने क्या किया, वो घर छोड़कर चला गया, एक बरगद के पेड़ के नीचे भगवान को बुलाने लगा, प्रार्थना करने लगा, भगवान जी प्लीज आइए, भगवान जी प्लीज आइए। तो भगवान पधारे, एंड पूछे हाइड्रोजन को, बताओ बस क्यों आप दुखी हो, क्यों आप रो रहे हो, क्यों आप, आपके जीवन में क्या ऐसा दुख है जो आप मुझे बुलाए। तो हाइड्रोजन ने बोला, भगवान जी देखो आप सबको तो न्यूट्रॉन दे दिए, हीलियम को दे दिए, लिथियम को दे दिए, बेरिलियम, हर एक एलिमेंट जो हमारे अ, समाज में रहते हैं, हर एलिमेंट के तो आपने न्यूट्रॉन दे दिए, लेकिन मुझे न्यूट्रॉन क्यों नहीं दिया? मेरे पास प्रोटॉन है, मेरे पास इलेक्ट्रॉन है, लेकिन मुझे इकलौता मैं एलिमेंट क्यों ऐसा बना कि मुझे आपने इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन क्यों नहीं दिया? तो भगवान बोले, अच्छे से समझाए हाइड्रोजन को, देखो वत्स, तुम ही तुम सोचो, आप ये समझ रहे हो कि तुम्हारे पास न्यूट्रॉन नहीं है, तुम्हारे पास न्यूट्रॉन नहीं है इसलिए दुख रहे हो, लेकिन क्या आप जानते हो तुम्हारे पास न्यूट्रॉन ना होने से तुम अच्छा हो सकते हो, तुम सबके साथ मिलजुल कर रह सकते हो, इसलिए तो तुम हर कोई एलिमेंट के साथ बॉन्ड बनाने का कैपेसिटी रखते हो। दूसरा एक अच्छा सा रीजन भी भगवान ने हाइड्रोजन को समझाया, तो वो रीजन क्या है चलो आप देखते हैं। सपोज हीलियम की बात करते हैं बच्चों, हीलियम का एटॉमिक नंबर दो एंड मास नंबर फोर होता है, प्रोटॉन हो गए दो, इलेक्ट्रॉन हो गए दो एंड न्यूट्रॉन हो गए हमारा दो। तो हाइड्रोजन, सॉरी हीलियम का अगर फिगर बनाए, न्यूक्लियस में दो प्रोटॉन्स हो गए एंड दो न्यूट्रॉन्स हो गए एंड यहाँ पर चारों ओर उसके और दो इलेक्ट्रॉन्स ऐसे घूम रहे हैं, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन्स ऐसे घूम रहे हैं। तो बच्चों देखो, आ, आ, किसी एक एलिमेंट का suppose atomic number X, suppose इसका एटॉमिक नंबर हंड्रेड है, हंड्रेड का मतलब समझ रहे हो, इसका प्रोटॉन की संख्या हंड्रेड है, इलेक्ट्रॉन की संख्या हंड्रेड है, न्यूट्रॉन जो भी हो, न्यूट्रॉन जो भी हो, तो उसका जो न्यूक्लियस होगा, जो एटॉमिक नंबर एक्स है, ए एलिमेंट एक्स है, उसमें उसके न्यूक्लियस में हंड्रेड प्रोटॉन्स होंगे, हंड्रेड प्रोटॉन, समझ रहे हो, हंड्रेड प्रोटॉन्स, ऐसे बहुत सारे, मतलब हंड्रेड प्रोटॉन्स होंगे। तो इसका मतलब क्या है, एक ही स्मॉल वॉल्यूम में, एक ही छोटे जगह पर बहुत सारे यहाँ पर प्रोटॉन्स पड़े हुए हैं। एंड हमेशा आपको पता ही है protons are, protons are repulsive nature, माने एक प्रोटॉन दूसरे प्रोटॉन को क्या हो, क्या करता होगा, रिपल्सन करता होगा। तो इतने सारे प्रोटॉन्स एक जगह पर आपस में रिपल्सन तो कर रहे हैं, मतलब एक दूसरे को धक्का दे रहे हैं। तो इसका मतलब हर, अ, जो प्रोटॉन्स है इसके अंदर जो हंड्रेड प्रोटॉन्स है वो न्यूक्लियस को ब्रस्ट करके ब्रेक डाउन करके बाहर आ, आ, आना चाहिए, लेकिन बाहर तो आते ही नहीं है। ये इतने सारे प्रोटॉन्स जो आपस के दुश्मन है, जो आप, अपने आप को रिपल्सन करते हैं, दूसरे को रिपल्सन करते हैं, तो इतने छोटे जगह पर इतने शांति से रिपल्सन होते हुए भी क्यों इतने छोटे जगह पर शांति से रह रहे हैं? इसका मतलब इस न्यूक्लियस में कुछ ऐसे भी पार्टिकल्स हैं, मतलब सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं जो इस न्यूट्रॉन को, सॉरी प्रोटॉन को कंट्रोल कर रहे हैं। तो वो बोलता, वो उसका नाम क्या है बच्चों? न्यूट्रॉन। तो न्यूट्रॉन का काम क्या है? प्रोटॉन के बीच जो रिपल्सिव फोर्स है उसको कंट्रोल करना। जैसे पुलिस बच्चों चोर को कंट्रोल करता है, वैसे ही न्यूक्लियस के अंदर जो प-, हमारे होते हैं न्यूट्रॉन्स, वो क्या करते हैं? प्रोटॉन्स के बीच जो रिपल्सिव फोर्स होता है उसको कंट्रोल करता है, उसको मिनिमाइज करता है। इसीलिए ही इतने सारे प्रोटॉन्स पॉजिटिव चार्जेस रिपल्सन होते हुए भी इतने छोटे न्यूक्लियस के अंदर आराम से रहते हैं। अभी बच्चों देखो, ए, हीलियम की बात कर लो, हीलियम के न्यूक्लियस में दो प्रोटॉन है, उस, इसका मतलब उनको बीच भी रिपल्सन होता होगा, उन, उ, इस दोनों जो न-, प्रोटॉन्स इन दोनों के बीच भी झगड़ा होता होगा। तो इसीलिए तो यहाँ पर है क्या न्यूट्रॉन, क्योंकि न्यूट्रॉन का काम क्या है, अभी तो हमने बोला प्रोटॉन के बीच जो रिपल्सिव फोर्स है उसको मिनिमाइज करना। लेकिन मतलब हीलियम हो गया, लिथियम हो गया, बेरिलियम हो गया, जो सब एलिमेंट्स के पास दो और दो से ज्यादा न्यूट्रॉन से, ए सॉरी प्रोटॉन से, जो एलिमेंट के पास प्रोटॉन की संख्या दो और दो से ज्यादा है, उनके बीच क्या होता होगा? क्वारल होता होगा, झगड़ा होता होगा। और झगड़े को संभालने के लिए किसको रखना चाहिए? न्यूट्रॉन को रखना चाहिए। इसका मतलब हीलियम एंड बाकी सब एलिमेंट्स में हाइड्रोजन को छोड़ के बाकी सब एलिमेंट्स के घर में क्या होता है? झगड़ा होता है। इसका मतलब वो शांति में, शांति से नहीं रह रहे हैं। लेकिन हाइड्रोजन एकलौता एलिमेंट है जिसके न्यूक्लियस में एक ही प्रोटॉन है, तो एक ही प्रोटॉन किसके साथ झगड़ा करेगा? दूसरा प्रोटॉन तो नहीं है ना उसके घर में। तो अगर झगड़ा ही नहीं है तो न्यूट्रॉन क्यों यहाँ पर रहेगा? तो भगवान ने हाइड्रोजन को समझाए, देखो आपके घर में आप कितने शांति से रह रहे हो, आपके घर में जो एक ही प्रोटॉन है वो किसी का दुश्मन नहीं है, किसी के साथ झगड़ा ही नहीं कर रहे, तो मैं आपको क्यों प्रोटॉन, ए, क्यों, क्यों आपको न्यूट्रॉन देता? तो भगवान अच्छे से समझाए, तो हाइड्रोजन खुश हो गया कि ब-, भगवान जी को बोला thank you भगवान, मैं अभी समझ गया क्यों हम, अ, आपने हमको, क्यों आपने मुझे न्यूट्रॉन नहीं दिया है, क्योंकि बाकी सबके घर में क्या होते हैं, बहुत सारे प्रो-, दो या फिर दो से ज्यादा प्रोटॉन्स होते हैं, मतलब बाकी सब एलिमेंट के घर में झगड़ा होता है, इसलिए आपको, आपने उन सबको न्यूट्रॉन दिया। तो खुश होकर हाइड्रोजन ने अपनी, अ, सोसाइटी में गया एंड बाकी सब एलिमेंट्स को ये बात बताया कि भगवान ने मुझे अच्छे से समझा दिया कि आपके स-, आप सबके घर में क्या होता है, हमेशा झगड़ा होता है, लेकिन हमारे घर में झगड़ा नहीं होता। एंड उस, उस दिन के बाद हाइड्रोजन हमेशा क्या है, खुश है। ठीक है, thank you बच्चों।